आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Knight frank Index की दोस्तों हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों हमारा शानदार course एडिक्शन, स्ट्रेस और टाइम मैनेजमेंट का आठ सौ रुपये का course है, कंबाइंड है, पचास किताबों का रिव्यू है, रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, एक एक सेशन एक से डेढ़ घंटे का आपकी लाइफ बदल जाएगी, इसको आप अवेल कर सकते हैं। चलो बात करते हैं। और यार चैनल वैनल सब्सक्राइब कर दो, इतना इतना प्यार देते हो आपको, तीस से चालीस परसेंट लोग तो सब्सक्राइब ही नहीं करते, तो एक सेकंड लगेगा, फटाक से सब्सक्राइब करो यार। तो मुंबई है ये, और अभी नाइट Knight frank Index आया है। Knight frank Index के हिसाब से जो मुंबई है वो सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव सिटी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो जिस जो बेसिकली जो इंडेक्स है वो निकाला गया है जो equated monthly instalment to income ratio है, मतलब EMI, equated monthly instalment, EMI का फुल फॉर्म होता है भैया टू इनकम, इससे ये इंडेक्स आया। अब इसका मतलब क्या है, जैसे मुंबई का इंडेक्स आया 51, तो मुंबई यानी कि अपने इनकम का अगर मान लो सौ रुपए उसकी इनकम है तो इक्यावन रुपए वो अपने घर पे खर्च करता है, समझ रहे हो। इंडेक्स का ये मतलब है कि अगर जितना भी इसका इंडेक्स आया है तो इनकम का उतना पार्ट वो अपने घर की लोन पे खर्च करता है। पचास से ऊपर अगर इंडेक्स जाए तो इसका मतलब होता है अनअफोर्डेबल, बहुत महंगा। तो मुंबई का इंडेक्स आया है इक्यावन, यानी कि अनअफोर्डेबल, यानी कि मुंबई भारत की रहने के लिहाज से सबसे महंगा शहर है, है भी। अभी हमने देखा था कि बंगलुरु में पच्चीस लाख रुपए की वो क्या पगड़ी अगड़ी होती है ना, वो मतलब सब एकदम सन्नाटे में आ गए कि भाई इतना ज्यादा, तो ये तो है ही है। अच्छा, एक तो लोन ऊपर भी गया है, क्यों? आरबीआई ने अपने लेंडिंग रेट्स, आपको पता ही है, रेपो रेट जो है वो बढ़ाए हैं इन्फ्लेशन को कम करने के लिए। इन्फ्लेशन अभी पांच परसेंट के आसपास है, ठीक है। तो ये हिसाब किताब है। बाकी और भी मैं आपको बताता हूं इसमें और कौन कौन सा शहर है। हैदराबाद सेकंड नंबर पे, हाँ हैदराबाद सेकंड नंबर पे। हैदराबाद का जो इंडेक्स है वो इकतीस है। अच्छा, हैदराबाद भी मतलब ये भी देखिए, इसमें खाली बड़े शहर आ रहे हैं, छोटे शहरों की बात नहीं हो रही, सिर्फ बड़े शहर आ रहे हैं। तो हैदराबाद भी अगर आप मुंबई से देखो तो बीस पॉइंट्स पीछे है, ठीक है। मतलब मुंबई कहां इक्यावन पे खड़ा है और दूसरा जो शहर है वो हैदराबाद है, वो इकतीस पे खड़ा है, यानी कि फिर भी हैदराबाद इज क्वाइट अफोर्डेबल। फिर दिल्ली एनसीआर आता है जिसका इंडेक्स तीस है, थर्टी है, ओके।
अभी मैं आपको शहरों के बारे में भी बताऊंगा, टेंशन ना लो। फिर बंगलुरु आता है और चेन्नई आता है, जिनका ईएमआई टू इनकम रेशियो है 28। सही है, बैंगलोर भी सही है, मतलब बैंगलोर भी रहने के लिए, बैंगलोर में तो एक तरीके से बहुत पॉपुलेशन इस समय, क्योंकि एक तो IT sector और अपॉर्चुनिटीज ज्यादा है। फिर उसके बाद पुणे और कोलकाता आता है 26, और सबसे सस्ता पता है कौन सा है? अहमदाबाद 23। सही है, बढ़िया, गुड, ये चीज है। तो ये इंडेक्स निकाला है, यानी कि एक तरीके से मुंबई जो अगर बड़े शहरों की बात करें तो सबसे महंगा है और अहमदाबाद जो है वो सबसे सस्ता है। मुंबई के बारे में कुछ जान लेते हैं। महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई, हम सबको पता है, और भारत की फाइनेंशियल कैपिटल है। ऐसा बोला जाता है कि ये शहर कभी रुकता नहीं है, है ना, ये शहर चलता रहता है। सारी बड़ी इंडस्ट्रीज, बॉलीवुड मुंबई में, एक समय मुंबई को माफिया कंट्रोल, अंडरवर्ल्ड आज भी पैठ है भाई। हुसैन जैदी की किताबें पढ़िए आप, नाइनटीन नाइंटीज़ में किस तरीके से अंडरवर्ल्ड का जो है वो कंट्रोल था पूरे मुंबई पे, वॉर होते थे हर दिन। मुंबई बहुत अच्छा शहर नहीं था। इसको देखिए, बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो है भाई, बंगाल प्रेसिडेंसी, बॉम्बे और आपकी मद्रास, जब बॉम्बे को लिया अपने हाथों में, पुणे बहुत जबरदस्त, Pune was the capital of Marathas, लेकिन जब बॉम्बे को, क्योंकि बॉम्बे पोर्ट था, ब्रिटिश ने अपने हाथों में लिया, अब वो तो हर चीज वही करते थे ना जो उनको सूट करेगी, तब उन्होंने बॉम्बे का कायाकल्प किया। सात आइलैंड्स है, ठीक है, और इनका पूरा बदल के रख दिया। और आज हम सबको पता है कि घर है ही नहीं मुंबई पर, जो घर है एक एक लाख स्क्वायर फीट, जो बहुत ही पॉश एरिया है, वहां तो एक एक लाख स्क्वायर फीट तक जाते हैं। बहुत महंगा है मुंबई रहने के लिए, ठीक है। इनफैक्ट ऐसा सुनने में आया था, मैं मुंबई आज तक नहीं गया, साठ सत्तर हजार जो वहां पे कमाते हैं वो शायद मतलब चौल में या पता नहीं कहाँ रहता है, ठीक है। तो ऐसा हिसाब किताब है, बट मुझे लगता है कि ये शायद वहां पे होगा जो बहुत ही प्राइम एरियाज हैं। ऐसा नहीं है हर कोई, हर इंसान मुंबई में रह रहा है, हर कोई मुंबई में जा रहा है, मुंबई की पॉपुलेशन अच्छी खासी है, मुंबई में कमाते जाते तो लोग तो रहते ही हैं, है ना। मुझे लगता है कि थोड़े आउटस्कर्ट्स एरिया सस्ते हैं और जो कोर एरिया है वो महंगे हैं, ऐसा ही है। ओके, बेंगलुरु की बात करते हैं, बेंगलुरु कर्नाटक की कैपिटल और IT city. Bengaluru में तो भाई पूरा आप समझिए कि पूरी भीड़ बेंगलुरु जा रही है, सबसे ज्यादा इस समय बेंगलुरु। स्टार्टअप की कैपिटल, वैसे तो स्टार्टअप कैपिटल इस समय नोएडा बनता जा रहा है, गुरुग्राम और नोएडा, गुरुग्राम है, लेकिन बेंगलुरु एवरग्रीन था, एवरग्रीन है, एवरग्रीन रहेगा, है ना। तो जितने भी बड़े-बड़े ऑफिसेस, स्पेशली स्टार्टअप्स, 300-400 के स्टार्टअप्स के जो ऑफिसेस है ना, आपको बेंगलुरु में मिलेंगे। टेक सपोर्ट बहुत ज्यादा मिलता है और आजकल टेक है भी। अच्छा, बेंगलुरु में भी अभी पॉपुलेशन की प्रॉब्लम एक तो है ही है, साथ ही साथ ट्रैफिक की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अभी मैंने लिया था ना, ट्रैफिक की वजह से हर दिन बेंगलुरु को करोड़ों रुपए का लॉस होता है, क्योंकि लोग काम पे मतलब वक्त पे जो है वो नहीं पहुंच पाते, ठीक है। Ahmedabad is known as the Manchester of India. Ahmedabad हमेशा से बहुत ही इंपॉर्टेंट, गुजरात सल्तनत, ठीक है, हमेशा से बड़ा ही इंपॉर्टेंट था आपका, अ, अहमदाबाद, ठीक है। अहमदाबाद मुगल्स के टाइम, उससे पहले जो पूरा का पूरा वैसे सूरत, अहमदाबाद हो गया, भरूच हो गया, ये पोर्ट सिटीज बड़े इंपॉर्टेंट रहे हैं। अहमदाबाद अभी मैं गया था, बहुत गर्मी पड़ती है भाई, बहुत गर्मी पड़ती है। अहमदाबाद से थोड़ी सी बीस पच्चीस किलोमीटर अहमदाबाद के अंदर ही एक एरिया आता है गांधीनगर, वो कैपिटल है गुजरात की, ठीक है, बहुत ही खूबसूरत है, वहाँ सब अक्षरधाम भी वहीं पे है, अ, सारे वीआईपी हाउसेस, पॉलिटिशियंस वहीं रहते हैं, बहुत ही अच्छा है, है ना। मुझे पर्सनली सबसे जो खूबसूरत शहर लगा, मेरा लखनऊ तो है ही सबसे बेस्ट, लेकिन मुझे चंडीगढ़ बहुत बढ़िया लगा। अगर सिटी प्लान करो तो चंडीगढ़ जैसे करो। ली कॉर्बूसियर ने जिस तरीके से शहर को प्लान किया है, उसमें यह बोला है ना कि आप पेड़ों को नहीं काटेंगे, है ना। पेड़ जो है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है ली कॉर्बूसियर के बिल्डिंग, कि पेड़ नहीं कटेंगे, तो वहां पे पेड़ आपको, इतना सुंदर शहर है और बहुत ही रूल्स को फॉलो करते हैं वहां के लोग, तो ये मुझे अच्छा लगा वहां पे। तो Ahmedabad is, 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 is the Manchester of India. हम सबको पता है कि कपड़ा उद्योग सबसे ज्यादा अहमदाबाद, और ये हमेशा से हो रहा है। कॉटन जो है वो यहाँ पे मतलब प्रोसेसिंग जो है यहाँ पे बहुत बढ़िया तरीके से होती है, और यहाँ पे भी बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट का हमेशा से गढ़ रहा है, ठीक है। और अगर हैदराबाद की बात करें तो हैदराबाद, निज़ाम ऑफ हैदराबाद, उस समय का हैदराबाद पूरा आज का आंध्र प्रदेश, कर्नाटक के कुछ एरिया ले लो। आज तो हैदराबाद किसकी कैपिटल है, चलो कमेंट बॉक्स में बताओ, अब तो बढ़ गया है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। बट हैदराबाद जो है, हैदराबाद हुसैन सागर लेक बहुत ही खूबसूरत है। हैदराबाद बहुत ही बहुत ही सुंदर शहर। और अगेन यहाँ पे भी आपको अब इस समय हैदराबाद का डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा तेज़ी से हो रहा है, क्योंकि लोग आ रहे हैं, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज यहाँ पे लगाई जा रहे हैं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स जो है वह हैदराबाद जो है वो अपने पास ले रहा है, ठीक है। तो ये और चेन्नई तो हमेशा एवरग्रीन है ही है। चेन्नई तो, अ, जब से भारत आया है तब से ही वो जो पूरा का पूरा एरिया है वो भारत के बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रोइंग सेंटर्स में से रहा है, ठीक है। शुरुआत से चार शहर, कलकत्ता, चेन्नई, दिल्ली, मुंबई, ये बड़े इंपॉर्टेंट रहे हैं भारत के लिए, ठीक है। और अब तो लखनऊ में भी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है। तो ये Knight frank Index था, एक छोटा सा लेक्चर, I hope आपको पसंद आएगा और बाकी हमारे Courses को आप जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। Thank you so much.